अंजू और राजस्थान में रहने वाले उसके पती अर्विंद के बीच में लगातार विवाद बढ़ रहा है अर्विंद और अंजू दोनों का एक वीडियो सामने आया जिसमें अंजू अपने पहले पती अर्विंद को धंकाते और गालियां देते वे सुनाई दे रही है दावा यह है कि पाकिस्तान से अंजू ने अर्विंद को फोन किया था रिपोर्ट देखे पाकिस्तान से अंजू ने भेजी धंकी अंजू ने वाटसेप कॉल पर पहले पती को धंकाया अपने दो बच्चों और पती को छोड़ पाकिस्तान पहुँची अंजू का एक नया वीडियो सामने आया है जिसमें फोन पर अंजू अपने पहले पती अर्विंद को गालियां और धंकी देते हुए सुनाई दे रही है अंजू ने फोन पर दावा किया कि वो अपने बच्चों के लिए वापस भारत आएंगी लेकिन इस बीच पाकिस्तान में अंजू की उनके दोस्ट नसूरुला से शादी करने का दावा किया गया और इसी दावे को लेकर अंजू के पती ने फोन पर बात की तो अंजू उनके उपर भड़क गई जिसके बाद अर्विंद का भी पारा सात्वे आसमान पर पहुँच गया और वो भी अंजू से फोन पर गुसा हो गए और अर्विंद ने पाकिस्तान गई अंजू पर कई आरोप मढ़ दिये क्योंकि सामने आए अंजू के वीजा एप्लिकेशन फॉर्म में उनका जूट बेनकाब हो चुका था और जब अंजू से उनकी बात हुई तो वो आग बबूला हो गए और अंजू को पाकिस्तान में सगाई और शादी करने का आरोप लगा दिया पाचीत के दौरान अंजू और अर्विंद दोनों काफी गुस्से में नज़र आए तु तो सगाई भी कर रखिये तुने जूट बोलिये अंजू के मताबिक वो पाकिस्तान जाने और वहाँ अपने दोस्त नसूलाह खान से मिनने के लिए बीते दो साल से प्लैनिंग कर रही थी और अंजू के पती अर्विंद के दावे के मताबिक वो उन्हें बिना बताए पाकिस्तान गई जबकि अंजू के पती अर्विन के दावे के मताबिक उनकी बड़ी बेटी ने अपनी मा यानी अंजू को अपनाने से इंकार कर दिया क्योंकि अंजू बिना उन लोगों को बताए पाकिस्तान चली गई और पाकिस्तान की मीडिया के मुताबिक अंजु ने धर्म परिवर्तन करके अपने दोस्त नसुरुलाह खान से शादी कर ली दावा है कि अंजु और पाकिस्तान के नसुरुलाह के बीच फेस्बुक के जरिये प्यार हुआ पाकिस्तानी मीडिया का दावा है कि दोनों ने शादी भी कर ली और शादी के बाद अंजु को महंगे गिफ्ट भी मिलने की जानकारी सामने आ रही है